नमस्कार।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका pdlearningclasses में। तो दोस्तों आज हम उन सभी छात्रों को बताने वाले हैं कि आखिरी तीन दिनों में कैसे प्रेशर को हैंडल करें, किस प्रकार से तैयारी करें और आखिरी के तीन दिनों में क्या करें। तो दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं आखिरी के तीन दिनों में कैसे करें परीक्षा की तैयारी। तो दोस्तों चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाइए। Board exam नज़दीक आ चुके हैं और सात फरवरी से यूपी बोर्ड परीक्षा शुरू भी हो चुकी है। तो बच्चों पे ज़्यादा प्रेशर होगा, वो सोच रहे होंगे कि कैसे तैयारी करें लास्ट के तीन दिनों में, लास्ट के मिनटों में। तो ज़्यादा चिंता मत करें, हम आपको इस वीडियो में ऐसे टिप्स बताएंगे जिससे आपका अच्छे से अच्छा मार्क्स आ सके। लास्ट के तीन दिनों में आपको पिछले दस साल के पेपर पे एक बार ज़रूर नज़र डालना है, आपको पेपर पैटर्न का अंदाज़ा हो जाएगा, किस तरह के प्रश्नों को जगह मिलती है पेपर में उसका भी अंदाज़ा होगा। उसके बाद आपको सवालों का डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार होता है उसका भी अंदाज़ा होगा, जिससे तैयारी करते वक्त हम सवालों के जवाब के लिए एक शब्द सीमा तय कर सकें और परीक्षा में वक्त बचा बचा सकें। दोस्तों अगर हम एग्ज़ाम में टॉप करने के दस सूत्र बनाएं तो उसमें रिवीजन सबसे ऊपर आएगा। अगर आप बिना रिवीजन के परीक्षा में जाते हो तो आपके साथ दो बातें हो सकती हैं। पहला ये कि अगर सवाल को कहीं भी थोड़ा सा घुमा कर पूछ दिया जाए तो उसका जवाब जानते हुए भी आप सवाल में ही उलझ के रह जाओगे। दूसरी बात ये कि कई बार एग्ज़ाम के प्रेशर में हम सवालों के जवाब याद नहीं कर पाते, तो रिवीजन करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप रिवीजन करते तो आप इन समस्याओं को सामना नहीं करना पड़ेगा। अब बात करते हैं सिलेबस की, तो कभी भी परीक्षा की तैयारी में महत्वपूर्ण सवालों की लिस्ट तैयार ना करें। ऐसा करने से आप अपने आप को सीमित दायरे में बांध लेते हो। अगर इसी बीच आपका सिलेबस मामूली से अभी बदल गया या फिर पेपर पैटर्न बदल गया, आप वहाँ खुद को असहाय कर लोगे और कमज़ोर एरिया पे मेहनत करें। अब सबसे महत्वपूर्ण बात करते हैं, रटे नहीं समझे। कभी भी किसी भी टॉपिक को रटने की कोशिश ना करें, इससे आप खुद को ही परेशानी में डाल सकते हो। इसीलिए बेहतर होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को समझने की कोशिश करें, क्योंकि समझी हुई चीज़ें जल्दी भूलती नहीं हैं। और जब आपको क्वेश्चन घुमा फिरा के या कोई थोड़ी उल्टी तरीके से दिया जाता है तो अपनी समझ के आधार पर आप उसका जवाब दे सकते हो। अब बात करते हैं कमज़ोर एरिया पर काम करने की। इससे पहले आप अपने कमज़ोर विषय या जो भी आपका कमज़ोर सब्जेक्ट हो उसे छोड़ो, ये कहकर कि दो दिन बाद पढ़ लेंगे या बाद में पढ़ लेंगे, तो यार ये गलत हो जाएगा। यही समय है उस पर मेहनत करने की, नहीं तो वही कमज़ोर सब्जेक्ट आपको ले डूबेगा। तो उस पर ज़्यादा रिवीजन करें, उसको मेहनत करें और उस कमज़ोर सब्जेक्ट को मजबूत बनाएं। अभी भी एग्जाम में काफ़ी वक्त है, बेहतर है ज़ोर शोर से तैयारी में लग जाए। कभी कभार ब्रेक लें ताकि दिमाग रिलैक्स हो, महसूस करे। तो यार मन लगा के पढ़ाई करो, एकदम एग्जाम में फोड़ के आना। चलिए आपसे अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक करो वीडियो को। चलिए जय हिंद, जय भारत।